नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sivana I S academy Chamba के यूट्यूब चैनल में। और आज जो हम डिस्कस करेंगे, आपकी स्क्रीन पे वैसे विजिबल है कि द हिंदू जो newspaper है, इसके हम फ्रंट पेज के ऊपर कुछ वर्ड्स को डिस्कस करेंगे। आज की जो थीम है वो न्यूज़ के साथ में ये भी होगी कि हम ज़्यादातर ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ वो police constable एग्ज़ाम जो भी आने वाला है, तो उन स्टूडेंट्स की क्वेरी थी कि हमारे जो वोकैब है वो काफ़ी कम है और एग्ज़ाम से पहले यदि हमें वोकैब के सिनोनिम एंटोनिम क्वेश्चंस हिट करने हो, सही लगाना हो, तो कैसे हम कहाँ से वर्ड्स प्रिपेयर करें। तो उनको मैंने एक सलाह दी कि जो कोई भी newspaper, इंडियन newspaper है, उसका फ्रंट पेज जो है वहाँ पे जो वर्ड्स दिए होते हैं वही एग्ज़ाम में कॉमनली पूछे जाते हैं। तो आप टू मंथ्स के लिए अगर कॉन्टीन्यूसली फर्स्ट पेज के ऊपर, चाहे ट्रिब्यून है, टाइम्स ऑफ इंडिया है, द हिंदू है, और आप कुछ वर्ड्स वहाँ से पिक करेंगे तो आप पाएंगे कि उसी तरह के या वैसे ही जो है वो क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में आएंगे। तो टू मंथ्स के अंदर आप ऐसा कर पाएंगे, अपनी वोकैब बिल्डअप कर पाएंगे। अब इसी पर्सपेक्टिव से हम इसमें प्रोसीड करेंगे। जैसे कि ये मेरे पास ये जो है फर्स्ट हेडलाइन, मैं इसको कवर करूँगा। Colombo Sri Lanka capital condemns lynching of Sri Lankan national in Pakistan. इसका मतलब ये है कि जो श्रीलंका की सरकार है, कोलंबो या नब न्यू दिल्ली जब भी ऐसा कहते हैं तो मीन्स वहाँ की सरकार ने कंडेम किया lynching of Sri Lankan national in Pakistan. Pakistan में एक जो सिटीज़न है श्रीलंका का, उसकी किलिंग हुई है, लिंचिंग हुई है। लिंचिंग मतलब होता है जैसे भीड़ जो है वो किसी पे टूट पड़े किसी मोटिवेशन से और जो है उसको मार दे, वो लिंचिंग होती है। तो लिंचिंग शब्द आपने सीखा, लिंचिंग वर्ड ये हमारे पास है। और लिंचिंग का मतलब ये कि जब भी कोई भीड़ बेकाबू होके एक सेंटिमेंट के आधार पे किसी पर्सन को मार दे तो वो लिंचिंग होती है। जैसे मान लो कई हमारे देश में केसेस हुए जहाँ पे एक मुस्लिम, यदि अनफॉर्चुनेट है बहुत, मगर ऐसा हुआ कि वो <clears throat> गाय को लेके जा रहा है गाड़ी में पालने के लिए, दूध के लिए, मगर पब्लिक ने जो ज़्यादातर ऐसे लोग हैं जिनका ये विश्वास है कि जो मुस्लिम है वो हर गाय को लेके जा रहा है तो वो उसको मारने के लिए लेके जा रहा है, तो वो भी टूट पड़ते हैं पब्लिक के द्वारा और फिर उस पर उस पर्सन को जो मुस्लिम उसको मार देते हैं, तो ये लिंचिंग कहलाती है। अब कंडेम करना मतलब क्या होता है, जब भी किसी चीज़ के आप अगेंस्ट कुछ कहते हैं, ऐसे इसकी इसका प्रॉपर मीनिंग मैं कहूँगा to say strongly that you think something और समबडी is bad और रॉन्ग। जब भी किसी की निंदा करनी हो आपने, मैंने कंडेम मीन्स निंदा करना स्ट्रॉन्ग तरीके से, सो कंडेम हुआ निंदा करना। जब भी किसी इवेंट की, किसी घटना की आप बड़े स्ट्रॉन्ग तरीके से निंदा करते हो, बड़े ही स्ट्रॉन्ग तरीके से निंदा करते हो, तो होता है कंडेम करना। जब भी कुछ ऐसी घटनाएं घटती हैं किसी देश में तो आ, सरकार कंडेम किया करती है, माने घोर तरीके से निंदा किया करती है, एक घोर निंदा कह सकते हैं आप कंडेम करना। तो लिंचिंग और कंडेम आपने दो शब्द यहाँ से सीखे।
अब दूसरी ये मोदी जी यहाँ पे और we believe in empowering all people PM in Uttarakhand. प्रधानमंत्री उत्तराखंड के दौरे पे हैं और उन्होंने जो कहा कि हम विश्वास करते हैं वी बिलीव इन हम विश्वास करते हैं empowering of all people. Empowering means सशक्तिकरण। हमारे देश में ज़्यादातर पॉलिटिक्स ऐसी है कि जाति और धर्म पे होती है। तो यहाँ कुछ पीएम ने कहा कि एम्पावर माने हम उनको, उनका सशक्तिकरण करना चाहते हैं। तो मीन्स एम्पावर ही करना हुआ कि लोगों को जो है आगे लेके जाना, एम्पावर करना, उनमें उनको सशक्तिकरण उनका करना, तो ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे एक और न्यूज़ है कि former Andhra Pradesh of chief minister of Andhra Pradesh के रोसैया पासेस अवे। पासेस अवे होता है मर uh, किसी का गुजर जाना, डेथ होना किसी की, पासेस अवे, ये हुआ। अब सिंधु आउटकास्ट, आउटकास्ट का मतलब होता है किसी को हराना या पीछे छोड़ जाना, आउट सॉरी लास्ट कहलाता है। सो ये आउट लास्ट वर्ड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में रिपीटेडली आते हैं। और आप एक बात मान लीजिए कि न्यूज़पेपर जो इंग्लिश का पकड़िए, आपको police constable को सिक्सटीन क्वेश्चन आते हैं मान लीजिए, तो उसमें से तीन चार वोकैब बेस्ड होते हैं, synonym, antonym, fill in the blanks और एरर करेक्शन। तो आपको वोकेबलरी आपकी अच्छी होनी चाहिए। सो आउट लास्ट का मतलब हुआ कि जो है वो <clears throat> आ, किसी को हराना, किसी को डिफीट कर देना, किसी को पीछे छोड़ देना। तो ये सिंधु हंस रही हैं, माने वो जीत गई हैं। आउट लास्ट मीन्स उन्होंने यामागुची को हरा दिया है। ये बात यहाँ से हुई जो आपको जाननी चाहिए थी। एक और वर्ड हमारे आ, सामने है और ये वर्ड हमारे सामने लेट ये सेकंड, अस्टाउंडिंग अजाज। अभी साउथ अफ्रीका के एक बॉलर ने दस विकेटें ली हैं एक इनिंग के अंदर। तो अस्टाउंडिंग होता है सरप्राइजिंगली इम्प्रेसिव, बहुत उम्दा। अस्टाउंडिंग मीन्स बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। हेल होता है प्रेज करना, हेल द हीरो. हेल होता है प्रेज करना, एच ए I L, जो मैंने यहाँ एरो लगाया है। अब देखिए इसको, हेल द हीरो, आपने एक और वर्ड सीखा। हेल मीन्स प्रेज करना। जब आप किसी पर्सन को एक बहुत बड़े तरीके से प्रेज करते हैं विद हाई वॉइसेस, ऊँची आवाज़ के साथ, तुम कहते हैं हेल, तो means hail the hero means इस पर्सन को जो है इसे हौसला अफजाई करनी है इस तरह से। तो अस्टाउंडिंग हुआ फिर बहुत ही उम्दा, बहुत ही इंप्रेसिव, सरप्राइजिंगली सरप्राइजिंगली इंप्रेसिव, नोटेबल, जो बहुत बढ़िया हो। जैसे आपको कहूँ कि ऐसा कारनामा अभी तक तीन दफ़ा हुआ है, माने तीसरी बार ही हुआ है। दो बार पहले हुआ था और अभी ये तीसरी बार हुआ कि एक पर्सन ने पूरी इनिंग में सारी विकेटें अकेले ले ली। तो ये एक बड़ी बात है। अस्टाउंडिंग मीन्स इंप्रेसिव, बहुत ही उम्दा। तो आपने ये वर्ड यहाँ से सीखा।
अब हम थोड़ा सा लेफ़्ट साइड आएँगे और देखेंगे इसे tried, convicted and sentence to twenty five, sentenced in twenty five minutes. तो अभी तीन वर्ड आपके सामने हैं। ट्राइड का मतलब क्या है, कन्विक्टेड का मतलब क्या है, और सेंटेंस्ड का मतलब क्या होता है। सो ट्राइड एक शब्द है, ट्रायल भी कहते हैं इसको। ट्राइड जब भी किसी पर्सन को कोर्ट में पेश किया जाता है तो उस पर जो इल्ज़ामात लगते हैं और जितनी देर तक उस पर केस चलता है हम उसको ट्रायल बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि आज किसी एक पर्सन पे केस दर्ज हो गया और वो तीन साल तक उस पर वो केस चलता रहा, कोर्ट के अंदर पेशियाँ चलती रही, तो उसका ट्रायल हुआ तीन साल का, मैंने उसको ट्राइड किया गया तीन साल तक। अब मान लो कि आज उसका ट्रायल ख़त्म हुआ, which means कि आज उस पर फैसला आ जाएगा। तो जब फैसला आता है तो या तो उसको बाइज़्ज़त बरी किया जाता है या तो फिर उसको जो है वो सज़ा सुना दी जाती है। अगर वो प्रूव हो गई उसने ऐसा क्राइम किया हुआ है तो उसको कन्विक्ट किया जाएगा। कन्विक्ट का मतलब ये जैसे सेकंड वर्ड है, इसका मतलब है कि डिक्लेयर्ड गिल्टी। किसी पर्सन पे, किसी पर्सन पे इल्ज़ामात सही साबित हो जाना, माने वो गिल्टी है, उसने ऐसा किया है, तो ये है मीनिंग कन्विक्टेड का। तो कन्विक्टेड मीन्स जब भी किसी पर्सन को गिल्टी मान लिया जाता है तो उसके बाद जज साहब जो है उसको जो है सज़ा दे देते हैं। तो कन्विक्टेड मीन्स कि उसको गिल्टी मान लिया गया है, माने उसने क्राइम किया है। अब सेंटेंस्ड होता है सज़ा देना। सेंटेंस नेक्स्ट वर्ड हमारे पास ही नीचे है, मीन्स सज़ा देना। तो ट्राइड हुआ कि काफ़ी समय तक जब उस पर दलीलें चलती हैं कोर्ट में तो वह ट्रायल होता है, ट्राई किया गया। फिर जब जज साहब ने सब दलीलें सुन ली और फैसले पे पहुंच जाते हैं और उसको गिल्टी मान लेते हैं तो कन्विक्टेड हो गया वो। ऑफ his sentence मतलब सज़ा सुना दे जाना या सज़ा देना उसको सेंटेंस होता है। एक बात ये आप यहाँ से जान लीजिए। आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास नेक्स्ट है कि fresh fresh cases in Maharashtra and Gujarat takes take Omicron tally to four. Om sorry Omicron Omicron क्या है कि ये कोविड वायरस का नया वेरिएंट है। अब आप कहेंगे कि नया वेरिएंट, वेरिएंट का मतलब क्या है, जैसे कि यहाँ भी लिखा हुआ है कि वेरिएंट। देखिए जब भी कोई वायरस ट्रैवल करता है, जैसे मान लो हमने कहा कि कोविड वायरस जो है वो ये वुहान शहर से आया चाइना से और इसने ट्रैवल किया फिर डिफरेंट डिफरेंट कंट्री में पेशेंट के थ्रू। जैसे मान लो एक पर्सन है जो चाइना गया था और वो इंडिया आ गया तो उसके थ्रू फिर देश में फैलेगा। अब होता क्या है कि डिफरेंट जो मौसम या डिफरेंट जो एक तरह का वातावरण होता है उसमें ये जो ये वायरस है ये डिफरेंट डिफरेंट तरह से या विभिन्न प्रकार से हो जाता है। जैसे इंडियन वेरिएंट अलग होगा, जो यूएसए यूएसए का वेरिएंट अलग होगा या फिर इंग्लैंड का वेरिएंट अलग होगा। तो कई बार क्या होता है कि जब कोई वायरस अपने ओरिजिनल फॉर्म में निकलता है तो किसी दूसरे एनवायरनमेंट में जाके वो अपने अंदर चेंजेस कर लेता है। तो हम कहते हैं उसका, उसको उसका वेरिएंट। जैसे मान लीजिए कोरोना वायरस निकला चाइना से, पर जब ये सपोज़ इंडिया पहुँचा तो इसने अपने अंदर कुछ बदलाव कर लिए तो फिर वो वायरस तो चाइनीज़, चाइना से निकला था, मगर वो जो जिस फॉर्म और जिस शेप में था, अब वो थोड़ा सा अलग है उससे। तो हम कहते हैं इसको उसका फिर वेरिएंट। तो हम कहेंगे कि जो इंडिया का कोविड वायरस है वो इंडियन वेरिएंट है, है कि नहीं? वेरिएंट मतलब उसका एक प्रकार है एक तरह से। हम आगे बढ़े तो weekend Jawad drenches coastal Odisha. Coastal होते हैं समुंदर से सटे हुए इलाके। जैसे इंडिया का मान लो ये मैप है तो ये जो होते हैं ये समुंदर से सटे इलाके हम कोस्टल कहते हैं। जवाद यह ये एक साइक्लोन है, उसकी एक, उसका नाम है साइक्लोन का जवाद। राइट, तो ये जवाद भी आपको पता होना चाहिए न्यूज़ में। जवाद, साइक्लोन जवाद जो है वो एक साइक्लोन का जो चक्रवात है उसका एक नाम है। ऑलराइट, ये चीज़ है। यहाँ से अगर मैं कहूँ तो एजिटेशन होता है आंदोलन। एजिटेशन एक तरह से जब डिमांड कोई कम्युनिटी करती है, कोई ग्रुप करते हैं, जैसे फार्मर्स ने भी एजिटेशन बने आंदोलन की, भूख हड़ताल की और धरना प्रदर्शन किया। सो एजिटेशन मीन्स हड़ताल करना, धरना प्रदर्शन करना, वो एजिटेशन होती है। जब भी कोई डिमांड हम सरकार से पूरी करवाना चाहते हैं तो उनके सामने किए हुए प्रदर्शन या धरना प्रदर्शन या किसी भी तरह से किसी फॉर्म में वो एजिटेशन होती है। ऑलराइट, तो ये चीज़ है। तो five member panel to pursue farmers, pursue means उनके साथ नेगोशिएशन करना, परसू। तो परसू एक शब्द है, मीन्स विचार विमर्श करना, उनके साथ बातचीत करना। तो pursue P U R S U E, pursue means विचार विमर्श करना, बातचीत करना। अब सरकार ने तीनों बिल वापस ले लिए हैं जो एग्रीकल्चर के अंदर तीन बिल लाए गए थे। किसान, किसानों ने लगातार विद्रोह किया उसका, उसके लिए प्रोटेस्ट किया और एजिटेशन की, और सरकार को अब जो है वो तीनों बिल वापस लेने पड़े। मगर सरकार की तरफ से कुछ फाइव मेंबर का पैनल है जो अब किसानों से बातचीत कर रहा है। ये चीज़ है यहाँ से जो आपको जाननी चाहिए थी। अब बोस्टर होता है यहाँ B O L S T R, bolster, BJP. So parallel front to UPA will bolster BJP. अब बोस्टर होता है कि किसी को आगे लेके जाना या किसी को हौसला मिलना वहाँ से। तो अब यूपी में क्या हो रहा है कि जो कांग्रेस पार्टी है उसके अगल बगल में जो दल हैं, समाजवादी पार्टी हैं या बीएसपी हैं, वो अलग थलग पड़ गई हैं, जिस कारण जो है एक आप कह सकते हैं कि बीजेपी को बल मिलेगा इससे। सो बोस्टर मीन्स एक तरह का बल मिलना या उसको आगे ले जाने के लिए हेल्प मिलना, सो बोस्टर कहलाता है। सो ये वर्ड यहाँ से। एक और फ्रेज़ है जो मेरे दिमाग में आ रही है, very very important, kick off. Kick off होता है स्टार्ट होना।
स्टार्ट होना मीन्स किक ऑफ। तो culture mapping of 80 villages kick kicks off माने स्टार्ट हो गई है। तो ये फ्रेज भी कई बार एग्जाम में पूछी गई है, तो आप इसके लिए भी थोड़ा इसको लिख लें। हर एक वर्ड जो मैं कह रहा हूँ उसको आप लिख लें। या एक शब्द है अलायंस, अलायंस मीन्स गठबंधन। जब भी कुछ पार्टियाँ, दो पार्टियाँ, चार पार्टियाँ, आठ पार्टियाँ या बीस पार्टियाँ मिलके गठबंधन बनाती हैं, माने एक अलायंस बनाती हैं, तो सीधी सी बात है कि अलायंस मीन्स गठबंधन। अब government to clear all Air India dues this fiscal. अब ये शब्द है ड्यूज़ होता है कि बैलेंस, जब भी किसी का पैसा रहा हो देने के लिए हम उसको ड्यूज़ कहते हैं। तो सरकार को एयर इंडिया का कुछ पैसा है जो उसको पे करना है, जो ड्यूज़ हैं, जो बैलेंस उसको पे करना है। This fiscal, fiscal का मतलब क्या होता है कि एक फाइनेंशियल ईयर को हम फिस्कल कहते हैं। तो इस साल सरकार को जो है वो फिस्कल मतलब जैसे हम कई कई बार कहते हैं फिस्कल ईयर, तो पूरा होता है वैसे fiscal year, fiscal means money, fiscal का मतलब होता है मनी। पर कई बार जो है शॉर्ट में न्यूज़पेपर लिखते हैं कि this fiscal मतलब इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर जो है सरकार ऐसा करेगी, और फाइनेंशियल ईयर आप जानते हैं कि मार्च टू मार्च जो है चलता है। बहरहाल ये कुछ पंद्रह या सोलह या सत्रह वर्ड्स थे जो आपको मैंने बताया police constable एग्ज़ाम के लिए। आप कोई भी ट्रिब्यून का न्यूज़पेपर उठा के भी इस तरह से चेक कर सकते हैं, मगर अगर आपको समस्या कि हमें कौन सा वर्ड पे कौन करना है तो आप इन वीडियो को देख के भी अपना काम चला सकते हैं। हमें इस तरह से पंद्रह या सोलह या अठारह या बीस वर्ड्स डेली बेसिस पे पिकअप करने हैं और अगले police constable एग्ज़ाम के लिए जो दो महीने बाद हो सकता है तो उसके लिए हमें एक वोकैब बिल्डअप करनी है। और आप मान के चलिए कि सारे ही सारे आपको एंटोनिम सिनोनिम जो हैं या ये वोकैब के क्वेश्चन यहाँ से पिकअप होते हैं। साथ ही साथ में Sivana I academy के जो क्लास नोट्स हैं जो word power made easy book से करवाए जाते हैं, जो किसी भी स्टूडेंट के लिए, खास कर police constable स्टूडेंट के लिए पढ़ना आसान चीज़ नहीं है, तो ये आप किसी भी स्टूडेंट से हमारे ले सकते हैं। तो इस तरीके से आपकी जो वोकैब वाला पार्ट है, जो कि सोलह क्वेश्चन को टोटल आएंगे, वहाँ से चार क्वेश्चन मेरा गैस है कि वोकेबलरी से जुड़े हो सकते हैं आपकी वोकैब चेक करने के लिए, एंटोनिम हो, सिनोनिम हो या किसी भी तरीके से जो आपसे पूछ सकते हैं, तो ये हमारी तरफ से आपके लिए प्रिपरेशन रहेगी। तो बहरहाल ये एक शॉर्ट वीडियो है, आप इसके एक शॉर्ट नोट्स भी ना लें साथ साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, धन्यवाद।